तो काफ़ी सारे मैचेस जो है धुलने के बाद में, मतलब बारिश वॉश आउट होने के बाद में अब आएगा Newzealand vs Sri Lanka के बीच में मैच। बट सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है, ये मैच पूरा देखने को मिलेगा क्योंकि सिडनी का वेदर जो है दूसरे लाइक ग्राउंड से ना काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर रेन के चांसेस ऑलमोस्ट निल है, तो आपको ये सिडनी पर जो मैच है वो पूरा देखने को मिल सकता है। तो काफ़ी बढ़िया मैच बनेगा ग्रैंड लीग स्मॉल लीग के लिए। एंड कैसे कुछ इस मैच के रिलेटेड सारी चीज़ें रहेंगी, कौन से अपने लिए प्लेयर्स निकल कर आएंगे एंड किसको आपको करना है कैप्टन वाइस कैप्टन न्यूजीलैंड की तरफ से, क्योंकि न्यूजीलैंड का एक मैच तो धुल चुका है, एक वो पहले खेले थे। तो अब देखेंगे आज के लिए कैसी चीज़ें रहेगी उनके लिए एंड क्या स्कोर बन सकता है और विकेट्स कौन ले सकता है आज के लिए, पेसर या स्पिनर्स। और वानिंदु हसरंगा जिनकी धुलाई पिछले मैच में काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से हुई थी, वो आज विकेट निकालेंगे या नहीं, तो सब चीज़ें करेंगे एक एक करके डिस्कस। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ एक ही काम करना होता है यार हमेशा से, आपको वीडियो जो पूरा आखिर तक देखना ताकि आपको जो पूरा फ़ायदा है वो मिले एंड उसके बाद में लाइक अपनी small league and grand league की टीम जो है बड़ी आसानी से बना पाओगे, ये बात की गारंटी तो मैं आपको दे सकता हूँ हमेशा से। एंड uh, जैसे लाइक अभी तक वर्ल्ड कप पूरा स्टैटिस्टिकल बेसिस रहा है, वैसे भी ये मैच भी होगा, तो आखिर तक देखोगे तो आपको फ़ायदा डेफिनेटली मिलने वाला है। उसके बाद में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक भी नहीं किया हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियोज़ है, कोई भी आगे वाले मैचेस के लाइव है वीडियोज़ है, वो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना क्योंकि काफ़ी सारा धमाल ना वहाँ पर हो रखा है, आपके लिए टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है, काफ़ी सारी चीज़ें आपके लिए वहाँ पर है, तो मिस बिल्कुल नहीं करना। अब आ जाता है अपने मैच के ऊपर। मैच की जब हम कहानी देखते हैं, वन थर्टी रहेगी इस मैच की headline. Sydney cricket ground Sydney पर ये जो मैच है वो खेला जाएगा। एंड उसके बाद में आते हैं अपने वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। वेन्यू स्टैट्स की जो हम बात करते हुए देखो थर्टीन मैचेस इस ग्राउंड पर हो चुके हैं। रिसेंटली में भी दो मैचेस खेले गए थे, जो कि बैटिंग फर्स्ट यहाँ पर एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहता है। एंड बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने बढ़िया तरीके से जो दोनों ही मैचेस थे वो विन किए थे। ठीक है, एवरेज स्कोर भी काफ़ी ज़्यादा है, वन सेवेंटी फोर के आसपास आपको देखने को मिलता है। बात करते हैं स्कोरिंग पैटर्न की। यहाँ पर जहाँ कोई ग्राउंड है जहाँ पर डेढ़ सौ से नीचे काफ़ी बार स्कोर बन रहा है, बट ये वो ग्राउंड है जहाँ पर एक सौ नब्बे से ऊपर और या फिर आपको लाइक एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में स्कोर जो है देखने को मिलता है। तो एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड बन सकता है, स्पेशली अगर न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करती है। उन्होंने पहले मैच में दिखाई दिया कि क्या वो कर सकते हैं, सीधा दो सौ तान दिया था, वो भी अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया। और बाकी उसके अलावा one fifty and one fifty to one seventy जो है तीन बार स्कोर बनाए यहाँ पर। बात करते हैं इस वेन्यू पर कौन कौन से मैचेस जो है अभी तक खेले गए। देखो इस वेन्यू पर ना अब तक तीन मैचेस इस जो t20 वर्ल्ड कप में खेले जा चुके हैं। पहले मैं उससे पिछले की बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देखोगे ऑस्ट्रेलिया श्रीलंका के मैचेस हुए थे, ठीक है, जिसमें कि अगर आप देखोगे तो पेसर्स और स्पिनर्स दोनों बहुत बढ़िया आपको जो है देखने को मिले थे। स्पिनर्स ने भी अच्छे विकेट निकाले थे, पेसर्स ने भी। अब बात करते हैं हाल फिलहाल की तीन मैचेस जो खेले गए। तो पहला मैच जो खेला गया था Twenty second of October New Zealand versus Australia के बीच में न्यूजीलैंड ने बना दिए थे 200, ऑस्ट्रेलिया बना पाई थी 111 रन सिर्फ, ठीक है, चेज नहीं कर पाए, बड़ी आसानी से लाइक यहाँ पर जीत गई थी। पेसर स्पिनर्स का अगर आप देखोगे तो सेकंड इनिंग में थोड़े ज़्यादा विकेट है, ओवरऑल पेसर्स और स्पिनर्स दोनों काम में आए। उसके बाद में ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को जो मैच हुआ उसमें अगर आप देखोगे साउथ अफ्रीका ने 205 बना दिए, वापस से 200 का स्कोर टांग दिया था, और बांग्लादेश जो थी वो 101 पर ही ऑल आउट हो गई, वापस से चेज नहीं कर पाई और एक बड़े मार्जिन से विन किया एंड साथ ही साथ टीम को भी ऑल आउट किया, ठीक है। वापस अगर आप विकेट देखोगे तो सेकंड इनिंग में थोड़े ज़्यादा विकेट थे, पेसर्स और स्पिनर्स दोनों बढ़िया काम करके गए। अब वही चीज़ थर्ड मैच में भी रिपीट होती है। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर को मैच हुआ, इंडिया ने बनाए 179, बाद में एकदम गियर अप कर दिया था। नीदरलैंड बना पाई सिर्फ 123, वो भी साथ में नौ विकेट गिर, नौ विकेट के नुकसान पर। सेकंड इनिंग अगर आप देखोगे पेसर्स और स्पिनर्स दोनों ने बहुत बढ़िया काम किया एंड लाइक दोनों ही जो है बढ़िया तरीके से चले थे। तीन मैचेस हुए, तीनों में सेम कहानी रिपीट हुई है। पहली इनिंग में रन ज़्यादा बन गए, सेकंड इनिंग में रन बहुत ही ज़्यादा कम बने हैं, मतलब टोटल के ना आसपास तक भी नहीं दिखे हैं। और विकेट जो वो पेसर्स और स्पिनर दोनों ने बहुत बढ़िया तरीके से लिया। फर्स्ट इनिंग में किसके विकेट्स आते हैं? फर्स्ट इनिंग में नॉर्मली ऐसा रहता है ना कि पेसर्स के विकेट वैसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, बट एक मैच ऐसा है जिसमें स्पिनर्स ने विकेट जो है निकाले हैं। ओवरऑल जब आप देखोगे तो वो चीज़ आपको लाइक पता भी चल जाती है। यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में दस विकेट स्पिनर के हैं, ठीक है, सेकंड इनिंग में सोलह विकेट है, और उसके अलावा फर्स्ट इनिंग में पेसर्स के जो विकेट है वो पंद्रह और सेकंड इनिंग में वही विकेट ऑलमोस्ट डबल हो जाते हैं सत्ताईस विकेट्स के साथ में। तो ये ग्राउंड जो वो पेसर स्पिनर्स दोनों के लिए अच्छा है, बट सेकंड इनिंग में बहुत बेहतर रहता है प्लेयर लाइक बॉलर्स के लिए ना। उसके बाद में बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की कि क्या कुछ प्लेइंग इलेवन रह सकता है। न्यूजीलैंड की तरफ से आई थिंक वही सेम प्लेइंग इलेवन रहेगी, बट डैरल मिचेल जो वो फिट हो चुके हैं और किसी एक न्यूजीलैंड के प्लेयर्स ने, मेरे को नाम याद नहीं आ रहा, बट किसी एक न्यूजीलैंड के प्लेयर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी दिया, लाइक बताया कि चैपमैन की जगह पर जो है डैरल मिचेल अब आपको खेलते हुए दिखेंगे। तो चैपमैन की जगह पर मिचेल का एडिशन होगा। बाकी फर्स्ट मैच के अकॉर्डिंग लाइक सेम प्लेइंग इलेवन जो आपको देखने को मिल सकते हैं, फिन एलन डेवन डेवन कॉनवे की, जिसमें कि फिन एलन ने लाइक अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया कुछ ज़्यादा ही लाइक क्या खाकर आया था बंदा उस दिन, मतलब मारे ही जा रहा था हर किसी को। बाकी 92 बनाए थे डेवन कॉनवे नोट आउट। दोनों ही ओपनर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनेंगे, स्पेशली अगर न्यूजीलैंड पहले बैटिंग करती है। देखो कोई भी टीम पहले बैटिंग करे, चाहे जो हमारी दूसरी टीम रहेगी, ठीक है, श्रीलंका, चाहे इधर से न्यूजीलैंड, दोनों के ही जो ओपनर्स है ना फर्स्ट इनिंग के, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। उसके बाद में इधर से केन विलियमसन आएंगे, ठीक ठाक चला अभी फॉर्म में केन विलियमसन ना दिख रहे हैं। पिछले अगर आप इनिंग्स इनके देखोगे, एक इस नो में भी नोट आउट थे, अदरवाइज काफ़ी सही तीस पैंतीस तीस पैंतीस के आसपास दिखे हैं। उसके बाद में ग्लेन फिलिप्स है, कभी तो बढ़िया इनिंग खेल कर गए, कभी ठीक से, कभी लाइक बिल्कुल ही डल हो गए थे। थोड़ा सा लाइक सिचुएशन के हिसाब से फिलिप्स का, अगर टीम की सिचुएशन स्ट्रॉन्ग है ना तो ये कुछ नहीं करेगा, बट टीम की जो सिचुएशन वो थोड़ी भी लो है या एवरेज टाइप चल रही है ना, तो फिर ये उसको थोड़ा सा लाइक गियर अप कर देता है बढ़िया तरीके से, फोर्थ गियर में सीधा। उसके बाद में मिचेल है, बैटिंग बॉलिंग दोनों की आशंका तो मेरे को है नहीं कि डैरल मिचेल से जो है इधर से बॉलिंग कराई जाएगी, थोड़ा बॉलिंग से चांसेस कम है, तो ऐसा बैट्समैन ही लाइक आप इनको कंसिडर करके चलना है, क्योंकि पिछले पाँच छः मैचेस हुए हैं ना उसमें इनसे बॉलिंग बिल्कुल भी नहीं कराई गई है। उसके बाद में निशम की बात करते हैं, सबसे सही चीज़ क्या रही कि नीशम से बॉलिंग नहीं कराई जा रही, इससे ना कराए तो ज़्यादा बेहतर, बहुत मार खाता है। उसके बाद में सेंटनर की बात करें, तीन विकेट सेंटनर ने निकाले थे, इसी ग्राउंड पर निकाले थे सेकंड बॉलिंग करते वक्त। उसके बाद में ईश सोढ़ी एक विकेट इनके नाम था। देन बात करते हैं फर्ग्यूसन की, पिछले मैच में एक विकेट इन्होंने लिया, ट्रेंट बोल्ट दो विकेट थे और उसके बाद में सऊदी जो है उन्होंने तीन विकेट निकाले थे। बाकी ये पेस डुओ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनने वाला है। ग्रैंड लीग में भी एज अ कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ ना यही दोनों प्लेयर्स को as a captain vice captain करके दो तीन टीम्स अपनी ग्रैंड लीग में बना लेना ज़्यादा बेटर रहेगा। बट जब बट जब इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाओगे ना तो ऐसा करना कि जो सामने वाली टीम है ना उसके एटलीस्ट शुरुआत के टॉप ऑर्डर जो है बिल्कुल ही ड्रॉप कर देना, क्योंकि ये ओपनिंग बॉलर्स हैं जो बॉलिंग की शुरुआत करते हैं, अगर ये विकेट लेंगे तो सामने वाले टीम का जो टॉप ऑर्डर है वो बिल्कुल नहीं चलने वाला है। बाकी इंपॉर्टेंट कौन से बनते हैं, दोनों ओपनर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे। केविन केन विलियमसन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं क्योंकि फॉर्म अच्छी चल रही है अभी के लिए और अगेंस्ट श्रीलंका भी ठीक ठाक सा खेल लेते हैं। उसके बाद में आपके पास में Santner as a like allrounder section में ऐसा आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं। बात करिए ये दोनों बॉलर्स आपके लिए मस्ट पिक है, बाकी प्लेयर्स का आगे आपको पता चलेगा जब आगे स्टैट्स दिखेंगे। बात करते हैं अभी जो हमारी श्रीलंकन टीम रहेगी, एक तो ये टीम ने ना स्टैंड बाय प्लेयर्स बोल के बहुत ही सारे प्लेयर खिला लिए यार। तो जो श्रीलंकन टीम है ना बहुत ही ज़्यादा इंजरी इनकी टीम में हो चुकी है। मतलब एक प्लेयर आता है खेलने, उस वो इंजर्ड हो जाता है, उसकी जगह रिप्लेसमेंट आता है, पर फिर वो भी इंजर्ड हो जाता है, फिर उसकी जगह पर एक और रिप्लेसमेंट आया है अभी, ठीक है। तो जैसे कि लाइक चमीरा आउट हुए थे, बिनूरा फर्नांडो अभी आउट हुए, दिलशान मधुशंका आउट हो चुके हैं इनकी टीम से, ठीक है। धनुष्का गुणथिलका बाहर जा चुके हैं, पाथुम निशान का एक मैच में बाहर बैठ चुके हैं इंजरी की वजह से। मतलब क्या चल रहा है टीम में। तो असीता फर्नांडो फिलहाल के लिए, बिनूरा फर्नांडो जो है जो पिछले मैच में पाँच ही बॉल डालकर निकल गए थे, तो वो हो चुके हैं बाहर, तो उनकी जगह पर असीता फर्नांडो को जो है टीम में शामिल किया गया है। बाकी उसके अलावा निरोशन डिकवेला आ चुके हैं टीम में अभी के लिए, मथीशा पथिराना जो है उनको भी स्क्वाड में शामिल कर लिया गया है, तो उनके भी खेलने के चांसेस थोड़े बहुत बनेंगे, but I think same team के साथ में रहेगी, सिर्फ बिनूरा की जगह पर आपको असीता या फिर पथिराना देखने को मिल जाएंगे। कुशल मेंडिस पाथुम निशान का ओपन करेंगे एंड सीधा सेम फंडा है, अगर फर्स्ट बॉलिंग रहे इधर से दोनों ही टीम्स लाइक जो भी अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करती है दोनों ओपनर से लेना, अगर सेकंड बैटिंग करती है तो उस केस में आप सिर्फ निशानका के साथ में जा सकते हो। बाकी धनंजय डी सिल्वा है ट्वेंटी सिक्स रन एक विकेट इनके नाम था, बैटिंग बॉलिंग फिलहाल दोनों कर रहे हैं और दोनों ठीक ठाक कर रहे हैं, तो डेफिनेटली यार प्रेफर कर सकते हो। नंबर तीन का बैट्समैन है चरित असलानका की जो पिछली तीन इनिंग है वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर से रही है और अभी थोड़ा लाइक जितनी बुरी फॉर्म थी ना उतनी अच्छी फॉर्म में वापस से आते हुए दिख रहे हैं, तो अगर प्रेफर करना चाहो तो कर लेना टीम में, अगर मैनेज कर पाओ तो, ना कर पाओ मैनेज तो कोई दिक्कत नहीं, छोड़ देना, सब नहीं लेके आने वाले वैसे भी आपकी टीम्स में। राजापाक्सा का लेना उतना बनेगा नहीं अभी के लिए एंड फॉर्म भी ज़्यादा अच्छा लग नहीं रहा है पिछले तीन चार मैचेस है। उसके बाद में दशुन शनाका का रोल कुछ ज़्यादा समझ में तो आता नहीं है, ये एक और डालता है, कभी डालता है, कभी बैठ ही जाता है, बिल्कुल कुछ नहीं करता, तो वैसा है तो वैसा रिस्की पिक ही बनेगा। तो ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई आप किसी एक दो टीम में दे सकते हो इसको एज एन ऑलराउंडर पिक करके, बाकी ज़्यादा टीम से मत ट्राई करना। उसके बाद में इधर से वानिंदु हसरंगा रहेंगे, देन इधर से चमिका करुणारत्ने जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेंगे। चमिका करुणारत्ने उतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बट वानिंदु हसरंगा डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेंगे। जब स्पिन को मदद मिल रही है, स्पिनर्स को विकेट मिल रहे हैं, तो फिर वानिंदु हसरंगा का नाम कैसे नहीं आएगा। नहीं, पिछले मैच में हालांकि तीन ओवर में फिफ्टी मार दी थी वानिंदु हसरंगा ने, स्टोइनिस भाई हल्क जो बन गए थे उस मैच में।
बट स्टिल हसरंगा उतना ही इंपॉर्टेंट आपके लिए भी बनने वाला है, तो उतना दिक्कत मत लेना। उसके बाद में तीक्षणा रहेगा, तीक्षणा को भी कहीं ना कहीं आप प्रेफर कर सकते हो टीम में, क्योंकि स्पिनर को मदद है। सो दोनों ही प्लेयर्स, और सामने लेफ्ट हैंड बैट्समैन भी रहेगा, लाइक डेवन कॉनवे है, ठीक है, और उसके बाद में भी जिमी नीशम भी आएगा बाद में, तो आप डेफिनेटली यार प्रेफर करके चल सकते हो तीक्षणा को, आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा ही बनेगा। और शुरुआत में ही बॉलिंग डलवा दी जाएगी तीक्षणा से कॉनवे की वजह से। उसके बाद में लहिरू कुमारा और असीता फर्नांडो है, दोनों ही हालांकि रिस्की पिक है क्योंकि दोनों काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं रहते विकेट्स वगैरह में। बट अभी के लिए अगर आप देखोगे तो यहाँ से जो है ना लाइक लहीरू कुमारा की थोड़ी बॉलिंग जो है अभी के लिए सही चल रही है। असीता फर्नांडो थोड़ा आने में आई थिंक सेट में टाइम लगेगा थोड़ा, अभी के लिए आए हैं। बाकी एक चीज़ ज़रूर है कि असीता फर्नांडो का अगर ये एक मैच में विकेटलेस निकाल दूँ ना, उससे पिछले के आप चाहे इसके दस मैचेस देख लो, विकेट मिली ही मिली है, चाहे इसने पचास रन खाए दो ओवर में, बट विकेट ज़रूर लेके गया है। तो वैसा है इसका सीन। बट आई थिंक अभी इतना एक्सपीरियंस नहीं है वर्ल्ड कप में, तो डेफिनेटली लहीरू कुमारा की तरफ आप देख सकते हो। बाकी ये तो हो गए सारी चीज़ें। एंड कौन कौन से बॉलर पूरे ओवर करने वाले वो भी बता देता हूँ। असीता यहाँ से जो भी लाइक असीता पथिराना जो भी खेलेगा यहाँ पर वो पूरे चार करेगा, ये चार ये चार, उसके बाद में हसरंगा चार ओवर डालने वाला है। एंड इन पर डिपेंड करता है डी सिल्वा और यहाँ से जो चमिका करुणारत्न ही रहेंगे, इनमें से कोई थोड़े से कम ओवर डालते हुए आपको दिख सकता है। देन आते हैं नेक्स्ट इधर से निकल कर जो हमारे बेंच प्लेयर रहने वाले हैं आजकल। तो बेंच प्लेयर्स में धनुष्का गुनाथालिका है, अश्विन भंडारा है, जेफरे वेंडर्स है, कसुन रजीता आपको देखने को मिलते हैं। अभी इनके साथ में शामिल धनुष्का गुनाथालिका नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा आपके पास में जो है कौन कौन है, निरोशन डिकवेला भी है, पथिराना भी है। एंड देन उसके बाद में जो न्यूजीलैंड की तरफ से देखें तो मार्टिन गप्टिल, चैपमैन है, अब चैपमैन बाहर आ जाएंगे मिचेल के अंदर जाने से, माइकल ब्रेसवेल है और एडम मिलने हैं। किसी के भी खेलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है अभी के लिए। न्यूजीलैंड की टीम जो है पहले मैच से वेल सेट दिख रही है क्योंकि। उसके बाद में आते हैं आज के लिए जो हमारे वेन्यू स्टैट्स रहेंगे। देखो दोनों टीम्स ने मैचेस खेले इस ग्राउंड पर, बट एक टीम के लिए तो बहुत ही ख़राब रहा है, स्पेशली श्रीलंका के लिए दो मैचेस खेले उन्होंने, दोनों हारे हैं। वहीं पर न्यूजीलैंड की बात की जाए, उन्होंने अपना पहला मैच विन किया था इसी सुपर ट्वेल्व स्टेज का, अगर आपको याद होगा, वही था वो मैच जो इन्होंने विन किया था। उसके पहले जो इन्होंने दो मैचेस खेले हैं ना, वो हारे थे, वो भी बुरे तरीके से। तो बात करते हैं न्यूजीलैंड के पिछले तीन मैचेस की। वैसे ज़्यादा कुछ निकल कर आएगा नहीं, सिर्फ एक सऊदी के अलावा। सऊदी के अगर आप विकेट देखोगे तो वो ज़रूर आपको यहाँ पर जो देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा इधर से निकल कर आते हैं कौन, यस, तो ये है कुछ हमारा जो फर्स्ट मैच था ना ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर को, वो वाला, जिसमें कॉनवे के 92, फिन एलन 52 और यहाँ से सऊदी के तीन थे, सेंटनर तीन, बोल्ट एक, बोल्ट दो, फर्ग्यूसन और सोडी के एक एक विकेट। तो आपके लिए जो एक कॉमन प्लेयर निकल कर आता है इन तीनों ही मैचेस में वो सिर्फ सऊदी है। उसके अलावा ज़्यादा कुछ दिल से लगाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं है। और बाकी बट श्रीलंका ने दो मैचेस खेले हैं। एक तो पता नहीं श्रीलंका ने क्यों सारे ऑस्ट्रेलिया के ग्राउंड पर इतने सारे मैचेस खेले हैं, पता ही नहीं चलता ये कब ऑस्ट्रेलिया का लाइक टूर करके आ जाते हैं। इलेवंथ ऑफ फेब को मैच हुआ था इनका ट्वेंटी ट्वेंटी टू इसी साल, मतलब ऑस्ट्रेलिया ने बनाए थे वन फोर्टी नाइन, श्रीलंका को रोक दिया था वन ट्वेंटी टू पर ही। अब आप यहाँ पर भी अगर देखोगे ना तो भी आपको सेम चीज़ एक होती हुई दिखाई देती है, क्या कि पहले मैच में पहली इनिंग में रन बन रहे हैं और सेकेंड इनिंग में डब्बा गुल। और ये इसी ग्राउंड के मैचेस हैं, चाहे आप कितनी पुराने पर चले जाते हो। बाकी पाथुम निशान का जो उन्होंने थर्टी सिक्स बनाए थे, विकेट्स की बात करूँ तीन विकेट हसरंगा, दो विकेट चमिका करुणारत्ने के थे। उसके बाद में थर्टीन ऑफ फेब को मैच हुआ, मतलब कंटिन्यूसली मैचेस थे इनके। ऑस्ट्रेलिया ने 164 बनाए, श्रीलंका ने भी 164 बना दिया उस मैच में, बट जो सुपर ओवर हुआ उसमें ऑस्ट्रेलिया जीत गई। निशांका ने बनाए 73, धनुष्का गुणतिलका 34। अब आपके पास में देखो ऑप्शन मिल चुका है कि आपको जो एक अगर सेकंड बैटिंग रहे तो आपको ओपनर कौन सा लेना है, क्योंकि दोनों बार लाइक श्रीलंका ने सेकंड बैटिंग की है, ओपनर चला कौन सा है, पाथुम निशांका। कुशल मेंडिस ने कुछ ज़्यादा करके नहीं दिखाया है। बाकी धनुष्का थर्टी फोर, थीक्साना एक विकेट और हसरंगा आपको दो विकेट के साथ में देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में आते हैं थोड़ा सा और आगे इधर से, जिसमें कि अगर आप देखोगे तो 20 मैचेस हो चुके हैं हेड टू हेड में, दोनों टीम्स कहीं ना कहीं आसपास ही है। थोड़ा सा न्यूजीलैंड आगे निकल जाती है 10 मैचेस के साथ में, आठ विकेट है श्रीलंका के, दो मैच रहे हैं नो रिजल्ट। अब आते हैं नेक्स्ट निकल कर, और एक और क्वेश्चन का लाइक मैं जवाब दे दूँ जो कमेंट सेक्शन में मेरे को मिला कि भाई वेन्यू लीडर्स क्यों नहीं लिखते हो। भाई जब दूसरी टीम ने मैचेस ही नहीं खेले, प्लेयर्स ही नहीं खेले उनके उस ग्राउंड पर, तो मैं वेन्यू लीडर्स कहाँ से लाऊंगा। नहीं, जिस मैच में अवेलेबल होते हैं उसमें मैच में मैं लिखता हूँ। जैसा आपने इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया वाले में देखा होगा, मैंने लिखे थे क्योंकि उस मैच में अवेलेबल थे। अब अगर एक एक दो दो मैचेस ही अवेलेबल है जिसमें प्लेयर्स ने साठ सत्तर रन बनाए, तो वेन्यू लीडर्स लिखने का फ़ायदा नहीं है ना, उस चीज़ से फिर मैं आपका टाइम वेस्ट कर रहा हूँ वीडियो में। बात करते हैं देखो recent head to head matches की अभी, तो recent head to head matches में भी आपको ना श्रीलंका की तरफ से तो कोई देखने को मिलता नहीं, क्योंकि जब इन दोनों टीम्स के मैचेस हुए वो भी बहुत पुराने, क्योंकि 2019 में, उसके बाद से ऑलमोस्ट दोनों टीम्स का जो पूरा स्कोर है आ, मतलब एटलीस्ट 11 में से 8 प्लेयर तो बदल चुके हैं, तो ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे आपको हेड टू हेड में से। हसरंगा है सिर्फ जो लगातार विकेट्स वगैरह निकाले तीनों ही मैचेस में अगर आप देखोगे। कुशल मेंडिस के इस मैच में 79 थे, बाकी ये जो दो मैचेस थे इसमें कुशल मेंडिस ने भी कुछ नहीं किया था। हाँ, श्रीलंका जो न्यूजीलैंड है उनकी तरफ से सऊदी के दो विकेट, सेंटनर एक विकेट, डेरल मिचेल के 25, सऊदी के दो विकेट, सोडी का एक विकेट। उसके बाद में सेंटनर 16, सऊदी 28 और सेंटनर के तीन विकेट। कुल मिलाकर ना दो ही प्लेयर परफॉर्म कर रहे हैं न्यूजीलैंड की तरफ से against Sri Lanka, Santner Southee, Santner Southee, बस दो ही है, इनके अलावा तो कोई दिख ही नहीं रहा है। जो दिखे थे वो भी स्कोर में नहीं है। बात करते हैं हेड टू हेड लीडर्स में बैटिंग सेक्शन की, तो बैटिंग में तीन चार प्लेयर निकल कर आ जाते हैं। जैसे कि सबसे पहला नाम आता है गप्टिल का, बट अभी तो गप्टिल के भाई खेलने के चांसेस भी बहुत कम है, ठीक है। t20 में हाईएस्ट रन स्कोरर हुआ करता था कभी, बट अभी तो न्यूजीलैंड भाव ही नहीं दे रही है। ग्यारह मैचेस में तीन सौ नौ रन है, twenty eight point zero nine का एवरेज। उसके बाद में केन विलियमसन है, चार मैच में एक सौ इकतीस, forty three point six six का एवरेज है, इसीलिए बोल रहा था केन विलियमसन ठीक ठाक खेलता है। उसके बाद में कुशल मेंडिस है, तीन मैच में 122, बट 79 एक ही मैच में आ गए थे, 40 एवरेज है इनका। उसके बाद उसके बाद में डिकवेला है, चार मैच में 114 और 28.50 के एवरेज के साथ में, ठीक है। बॉलिंग की बात करते हैं तो बॉलिंग में आपको सबसे ऊपर दिखता है सेंटनर, क्योंकि सेंटनर और सऊदी यही दो प्लेयर्स आपको दिख रहे थे अगेंस्ट लाइक श्रीलंका परफॉर्म करते हुए, तो यही दो है। बाकी बोल्ट भी है, बट आपको बता दूं कि बोल्ट ना बहुत पहले खेला हुआ है, 2016 के बाद से बोल्ट अब जाकर टी ट्वेंटीज़ खेलेगा अगेंस्ट श्रीलंका, ठीक है। 2016 के बाद से पहला मैच खेलने वाला ये अगेंस्ट श्रीलंका, बहुत पुराने इनके स्टैट्स। बाकी उसके अलावा सऊदी है आठ मैच में छः विकेट के साथ में, ईस्ट सोडी है चार मैच में पाँच विकेट, और यहाँ से उसके बाद में वानिंदु हसरंगा है तीन मैच में चार विकेट्स के साथ में। तो ये आपको देखने को मिल जाता है आज के लिए जो हेड टू हेड लीडर्स है बॉलिंग सेक्शन से। अब आते हैं आज के कैप्टन वाइस कैप्टन के ऊपर, बट उससे पहले गिव अवे की बात करते हैं। तो गिव अवे आपको मिलेगा, ये दिवाली तो मनती रहती है ऐसे इधर, ठीक है, लाइट लाइट आती है जाती है आती है जाती है। उसके बाद में बात करते हैं अपने गिव अवे कॉन्टेस्ट की। तो कॉन्टेस्ट कोड आपको दिख जाएगा ऊपर साइड में, कहीं तो दिख ही जाएगा, देख लेना, ठीक है। बाकी गिव अवे का जो क्वेश्चन रहने वाला है वो कुछ ऐसा है आज के लिए कि जो न्यूजीलैंड के दोनों ओपनर्स रहेंगे, ठीक है, न्यूजीलैंड के जो दोनों ओपनर्स रहेंगे उनके टोटल कुल मिलाकर जो रन है वो कितने बनने वाले हैं, तो वो मेरे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर से बता देना। जो विनर्स है वो अनाउंस होंगे इंस्टाग्राम पर। कॉन्टेस्ट कोड कैसे यूज़ करना है, ड्रीम इलेवन में जाना, मैच में जाना, नीचे क्रिएट टीम और कॉन्टेस्ट का ऑप्शन आता है, ठीक है। जैसे आप लाइक वो मैच ओपन करते हो, कॉन्टेस्ट में जाना, एंटर अ न्यू कोड और ये कोड को फिलअप कर देना पूरा का पूरा ध्यान से, क्योंकि काफ़ी सारे लोग आते हैं बोर्ड पर कि भाई ये कोड नहीं चल रहा है ये है, और फिर मैं देखता हूँ ना उनका, लाइक मैं मैच करता हूँ कि भाई क्या गलती कर दी ऐसी जो कोड नहीं चल रहा है, तो ऐसा दिखता है कि कुछ ना कोई लेटर मिस कर दिया उन्होंने, बीच में से कोई एक वर्ड खा गए, तो ऐसा ना करो, ठीक है। तो कोड ध्यान से देखना, पॉज करके स्क्रीन को, इतनी जल्दी नहीं है, पॉज करके देख लेना एंड फिर ज्वाइन करना। और जो टॉप टू रहेंगे वो विनर्स रहने वाले। विनर्स का नेम अनाउंस होंगे इंस्टाग्राम पर, at the rate teams four in Instagram का यूज़र नेम है। तो जो वीडियो पूरा देखा गया उसका पता होगा। बाकी कुछ आते हैं बोर्ड पर, उनका पता चल जाता है उन्होंने वीडियो नहीं देखी है, क्योंकि वो पूछने पता है क्या आते हैं कि भाई विनर कहाँ अनाउंस होंगे, जबकि मैं बता देता हूँ वीडियोज़ में। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के, वानिंदु हसरंगा एंड पाथुम निशांका यहाँ से जो है एक कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन है, बट सबसे ज़्यादा जो सेफ है वो आपके लिए डेफिनेटली हसरंगा ही बनने वाला है, ठीक है, श्रीलंका की तरफ से। निशानका को ट्राई कर सकते हो चार मेंबर में, या थोड़ी आप मिनी ग्रैंड लीग टीम्स में जाओ ना तो उस केस में आप निशानका के साथ में चले जाना, बिल्कुल ही हटके हो जाओगे। क्योंकि उसके बाद में बात करते हैं न्यूजीलैंड की तरफ से, तो डेवन कॉनवे एक तो बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि उनकी फॉर्म को देखते हुए अलग लेवल कंसिस्टेंसी पर है भाई बंदा, डेफिनेटली एक कैप्टन ऑप्शन बनेगा आपके लिए। उसके बाद में एक आपके पास में ऑप्शन है टिम साउदी। तो आप देखो ग्रैंड लीग के लिए क्या कर सकते हो, तो स्मॉल लीग के हो गए, ग्रैंड लीग के लिए जैसे आप बोल्ट और साउदी का कॉम्बिनेशन बनाओगे ना एज ए कैप्टन वाइस कैप्टन का, वैसे ही जो भी टीम फर्स्ट बैटिंग करती है उसमें भी जो ओपनर्स रहेंगे, जैसे अगर इधर से लाइक न्यूजीलैंड करती है फर्स्ट बैटिंग, तो आप कॉनवे एंड जो साथ में फिन एलन रहेंगे उनका आप कैप्टन वाइस कैप्टन कॉम्बिनेशन अपनी ग्रैंड लीग में लेकर जा सकते हो। एंड सेम फॉर श्रीलंका, अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करे तो पाथुम निशांका कुशल मेंडिस का एक कैप्टन वाइस कैप्टन कॉम्बिनेशन बना लेना। एंड एक आप क्या कर सकते हो, एक आप पाथुम निशांका विद डेवन कॉनवे या फिन एलन के साथ में एक ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए।
अब आ जाते हैं टीम के ऊपर, ठीक है, बड़ी मेहनत हो गई है नहीं, टीम के ऊपर आते हैं। टीम की बात करो तो थोड़ी अजब गजब टीम बनेगी आज के लिए वैसे, क्यों? क्योंकि तीन विकेट कीपर हमने रखे हैं, डेवन कॉनवे, मेंडिस और फिन एलन है, विलियमसन, डी सिल्वा, निशांका को पिक किया है। अब बात आ जाती है कि एक ओपनर लेना है, जो भी टीम लाइक बैटिंग सेकंड करेगी, तो उस केस में मैं हो सकता है कि मेंडिस को हटा दूँ यहाँ से एंड किसी एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर के साथ में चला जाऊँ, जैसे कि चमिका करुणारत्ने हो गए, या फिर श्रीलंका की तरफ से जो पेस बॉलर है लहिरू कुमारा, या फिर जो दूसरा कोई खेलेगा उसको मैं लेके जा सकता हूँ, ठीक है। बाकी सेंटनर है हमारी टीम में, हसरंगा है, साउदी है, बोल्ट है, थीक्साना रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन। कैप्टन किया हमने कॉनवे को, क्योंकि न्यूजीलैंड के जीतने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी ज़्यादा है। न्यूजीलैंड के जो प्लेयर है वो हो गए कैप्टन एंड न्यूजीलैंड के ही बॉलर सऊदी हो गए हमारे वाइस कैप्टन। बट ये कैप्टन वाइस कैप्टन थोड़े चेंज भी हो सकते हैं इनिंग को देखकर कि कौन सी इनिंग में लाइक किसकी बैटिंग आ रही है, तो जैसा आपको पहले भी समझा दिया तो उस हिसाब से चेंज भी हो सकते हैं। तो ये तो रही है आज के लिए टीम। बाकी अगर तुम्हें वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो काफ़ी तुम पीछे रह गए हो अभी तक, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना, ताकि आप जो आगे कोई भी मैच की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ, ठीक है। ध्यान से ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।